तो हेलो दोस्तों, क्या हाल है? My name is Aman Malik and welcome back to another video. बहुत सारे लोग मेरे चैनल पे ये कमेंट कर रहे थे कि भाई हमें Client Communication की टिप्स दे दो, हम अपनी क्लाइंट से जब कम्युनिकेशन कर रहे हैं तो उसको कैसे इंप्रूव करें, तो उसके ऊपर एक वीडियो बना दो। तो यार ये वीडियो मैं लेकर आ गया हूँ आप सब लोगों की फरमाइश पर। तो यार ये वीडियो कुछ इस तरीके से होने वाली है। सबसे पहले तो मैं आपको चार वो चीजें बताऊंगा जिससे आप अपनी Client Communication इंप्रूव कर सकते हो, और उसके बाद मैं आपको पांच Client Communication की टिप्स दूंगा। तो this is going to be the structure of our video. TIMESTAMPS आपको हमेशा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल ही जाते हैं। तो चलिए आइए वीडियो को शुरू करते हैं। Client Communication को कैसे इंप्रूव करें, तो ये जो मैं बातें बताने वाला हूं इनको ध्यान से समझ लीजिएगा और वीडियो को आगे पीछे करके भी देख लीजिएगा। तो जो सबसे पहला पॉइंट है वो है आस्क Questions. Questions जरूर पूछें। मतलब ये ना सोचें यार ये क्वेश्चन थोड़ा सिली लग रहा है तो यार मैं ये क्वेश्चन पूछते हुए थोड़ा बेवकूफ तो नहीं लगूंगा, क्लाइंट मेरे बारे में क्या सोचेगा अगर मैं ये सवाल पूछ लूं, ये मत सोचें। तो जो भी आपके दिमाग में कंफ्यूजन चल रही है वो क्वेश्चन उसी वक्त जरूर पूछ लें उससे, क्योंकि जब आप उससे प्रोजेक्ट ले लेंगे और आपने कोई क्वेश्चन नहीं पूछा तो जब आप उस प्रोजेक्ट को फिनिश करेंगे तो वो उस गलती को निकाल लेगा और वो फिर आपके पास कभी लौट कर नहीं आएगा वो क्लाइंट, क्योंकि आपने सवाल ही नहीं पूछा उससे और वो सवाल की वजह से आपके प्रोजेक्ट में काफी कंफ्यूजन हुई और आप जो एंड रिजल्ट है वो क्लाइंट के मुताबिक नहीं निकल पाया, इसीलिए उसने आपको टाटा बाय बाय कर दिया कि भाई ठीक है समझ गया तू कौन है। ऐसा मत करना, सवाल जरूर पूछना और जितने ज्यादा सवाल हो उतने ज्यादा सवाल रखना, छोटे से छोटा बड़े से बड़ा हर तरीके का सवाल पूछना, ताकि यार आप एक सेम पेज पर हो हमेशा। क्लाइंट और फ्रीलांसर का एक सेम पेज पर होना बहुत जरूरी है। अगर आप क्लाइंट यहाँ है और आप यहाँ हो तो एक्सपेक्टेशन मीट नहीं कर पाओगे, क्लाइंट यहाँ है आप यहाँ है तभी एक्सपेक्टेशन मीट नहीं कर पाओगे। दोनों को सेम लेवल पर कैसे लेकर आओगे? जब आप क्वेश्चन करोगे, जब आप सवाल करोगे उससे। बिल्कुल भी ये मत सोचना मैं सिली लग रहा हूँ, मैं बेवकूफ लगूंगा ये सवाल पूछते हुए। नहीं, आप काम कर रहे हो, काम से रिलेटेड सवाल पूछ रहे हो, कोई बेवकूफी वाली बात नहीं है, सवाल पूछना उससे। तो इस पॉइंट का ये मतलब है कि a good plan communicate with what, who, when, how. मतलब प्रोजेक्ट से रिलेटेड जितनी भी डिटेल्स हैं वो पूछो, जो भी कंफ्यूजन हो रही है वो पूछो, जितनी भी इंफॉर्मेशन क्लाइंट से ले सकते हो प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग वो ले लो। जब आप किसी क्लाइंट से कोई प्रोजेक्ट ले रहे हो, जब तक आप उस प्रोजेक्ट को ध्यान से नहीं समझोगे तब तक आप अपना प्लान नहीं बना पाओगे। यहाँ पर थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रही होगी, मैं एग्जांपल देके समझाता हूँ। जैसे कि मैं हूँ, I am a freelance video editor. मेरे पास क्लाइंट आया, उसने मुझे समझाया कि अमन भाई एक वीडियो बनवानी है और वीडियो कुछ इस तरीके से होनी चाहिए, अगले साल हमारी कंपनी के 25 साल पूरे हो रहे हैं, तो उन 25 साल पूरे होने के लिए यार मैं एक welcome video बनवाना चाह रहा हूँ, हमारे सीईओ एंड वीपी ये सारे लोग आ रहे हैं, तो एक welcome video हमने 25 सालों में इस कंपनी में क्या क्या किया है। तो यार अगर मुझे उन 25 सालों की सारी डिटेल्स नहीं बताऊंगी कि हर साल इस कंपनी में क्या हुआ, ये कंपनी किस तरीके से ग्रो हुई और इस कंपनी ने क्या क्या किया है और कितनी स्टेब्लिशमेंट्स की हैं, अगर ये कोई प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो वो प्रोडक्ट कौन कौन से हैं और ये किस तरीके से इवॉल्व हुए, अगर कोई सर्विसेज दे रहे हैं तो इनकी सर्विसेज किस तरीके से इवॉल्व हुई हैं, तो ये मुझे सारी क्लाइंट बातें बताएगा और मेल भी करेगा। मेल तो खैर बाद में करेगा, लेकिन ये सारी बातें वो मुझे एक्सप्लेन भी करेगा। तो अगर मैं उसकी बातें ध्यान से नहीं सुनूंगा तो फोन काटने के बाद जब मैं अपना प्लान बनाऊंगा तो मैंने जितनी बातें समझी होंगी मैं उसके रिगार्डिंग प्लान बना के वीडियो बनाना शुरू कर दूंगा। तो आपने देखा यहाँ कंफ्यूजन हो गई, मैंने उसकी बात ध्यान से नहीं सुनी, प्लान मैंने जो बनाया वो उतनी अच्छे से नहीं बना। यहाँ पर आप इस तरीके से समझो, वो 100% बात बता रहा था, मैंने 80% सुनी, मैंने प्लान जो बनाया वो सेवेंटी परसेंट का बनाया और जो आउटकम निकला वो फिफ्टी परसेंट निकला। तो आप देख रहे हो आधे आधे का फर्क हो गया। जब भी आप किसी क्लाइंट से किसी प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग बात कर रहे हो तो उसकी बात ध्यान से सुनो और जो अपना प्लान बना रहे हो वो उसके रिगार्डिंग ही आप बनाओगे। तो यहाँ पर वही पहले पॉइंट वाली बात भी यहाँ पर अप्लाई होती है। तो आस्क क्वेश्चन के प्रोजेक्ट की जितनी भी डिटेल्स हैं, जितनी भी डिटेल्स हो सकती हैं पॉसिबल, वो आप उससे ले लो। और मैं वीडियो एडिटर हूँ तो मैं बहुत बार क्या करता हूँ, अगर मेरे पास कोई क्लाइंट आता है किसी वीडियो के रिगार्डिंग और मुझे कहीं भी थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हो रही होती है, फॉर एग्जाम्पल 0.5% भी कंफ्यूजन है मुझे अगर उसके प्रोजेक्ट को लेकर, मैं ये कहता हूँ कि सर अगर आपके पास कोई आपने कहीं ये वीडियो देखी होगी या आप जो मुझे प्लान बता रहे हो, जो आप मुझे आइडिया बता रहे हो, इस तरीके की आपने कोई वीडियो कहीं देखी है, अगर देखी है आपके दिमाग में कुछ भी है तो आप मुझे उसका लिंक भेज दो ताकि मैं उसका पर्सपेक्टिव समझ जाऊं। तो आस्क फॉर रेफरेंसेस, रेफरेंसेस मांगना भी बहुत जरूरी है और मैं ये हमेशा करता हूँ अपने हर क्लाइंट के साथ। अगर मुझे थोड़ी सी भी कंफ्यूजन हो रही होती है तो मैं मांगता हूँ। और यार कंफ्यूजन होना नेचुरल बात है, इसमें कोई घबराने की बात नहीं है यार कि मैं clients को समझ नहीं पा रहा हूँ ये वो, नहीं, नथिंग। कंफ्यूजन होती है, सिंपल सी बात है। मैं किसी दूसरे बंदे के लिए काम कर रहा हूँ तो मुझे थोड़ा टाइम लगेगा उसका दिमाग समझने में, उसका पर्सपेक्टिव समझने में। अब कोई पीके फिल्म तो चल नहीं रही कि मैंने उसका हाथ पकड़ लिया और सारी बातें उसकी जिंदगी भर की मेरे दिमाग में आ गई, ऐसा तो नहीं है। तो इसमें टाइम लगेगा और कंफ्यूजन होती है, इसलिए इस पॉइंट को भी ध्यान रखना। अगर आप उससे प्रोजेक्ट की सारी डिटेल्स नहीं लेंगे तो आप एक अच्छा प्लान नहीं बना पाएंगे और अच्छा प्लान नहीं बना पाएंगे तो आउटकम अच्छा नहीं निकलेगा और आपका क्लाइंट आपके पास वापस नहीं आएगा। और आपका गोल तो यही है ना कि क्लाइंट एक बार आए तो फिर हर बार आपसे ही काम कराए। तो यार इस पॉइंट में यह है कि being predictable may sound boring, इसका ये मतलब है यार वो पूछेगा तो बता दूंगा, मैंने काम करना शुरू कर दिया, मैं वीडियोस मैंने सारी अलाइन कर दी, म्यूजिक पे काम कर रहा हूँ, ग्राफिक्स पे काम कर रहा हूँ, फॉर एग्जांपल किसी भी चीज़ पे काम कर रहा हूँ, मैं उसको अपडेट दे रहा हूँ। तो यार यहाँ पर आपको क्या करना है, आप तो अगर मेरे पास कोई वीडियो आती है जिसमें वन वीक लगना है तो मैं उसको बोल देता हूँ कि मैं हर रोज आपको चार बजे अपडेट दूंगा कि कितना काम आपका हो चुका है। तो यार इससे ये रहता है कि उसको पता होता है कि चार बजे अमन मुझे अपडेट दे देगा। तो यार इससे क्लाइंट को पता होता है कि अमन मुझे रोज चार बजे अपडेट दे देगा, तो वो मुझे दिन में डिस्टर्ब नहीं करता है, उसका अननेसेसरी कॉल नहीं आता है, अनलेस एंड अनटिल कोई इमरजेंसी हो गई है उसका कॉल नहीं आता। उसको पता है कि अमन मुझे चार बजे अपडेट देके बता देगा कि आपका काम यहाँ तक पहुंचा है। तो प्रेडिक्टेबल नहीं होता है कि वो कंफ्यूजन में बैठा हुआ यार अब पूछ लूं, अब फोन कर लूं, आप भी यहाँ बैठे सोच रहे हो कि यार अब बता दूं इतना हो गया, और आप काम में इतना बिजी हो जाओगे कि आपको ध्यान ही नहीं रहेगा अपडेट देने का। और क्लाइंट को ये बात बहुत अच्छी लगती है जब आप उसको अपडेट देते हो कि आपका काम यहाँ तक हो गया, आपका काम यहाँ तक हो गया। क्लाइंट को प्रेडिक्टेबल मत बनाओ, उसको पहले इन्फॉर्म कर दो, पहले आप देख लो कि इसमें कितना वक्त लगने वाला है, उसके हिसाब से डिवाइड कर दो। जैसे कि मैंने आपको वन वीक वाला एग्जाम्पल दे दिया, इससे क्लाइंट को भी लगता है कि हाँ यार ये बंदा प्रोफेशनल है, प्रोफेशनल काम कर रहा है। और जाहिर सी बात है कि आप और भी काम कर रहे होगे, आपके पास ये तो नहीं कि आप सिर्फ उसी क्लाइंट का काम कर रहे हो दिन भर बैठ के। तो उससे क्लाइंट को भी ये लगता है कि हाँ यार ये बंदा थोड़ा प्रोफेशनल है, बिजी भी रहता है, लेकिन मुझे चार बजे अपडेट तो दे ही देगा और मैं इसको अननेसेसरी कॉल भी नहीं करना पड़ेगा मुझे। तो यार इस पॉइंट पे है कि जब भी आप किसी क्लाइंट के साथ अपनी फर्स्ट कॉल पर जा रहे हो या फर्स्ट मीटिंग कर रहे हो किसी भी क्लाइंट के साथ, तो उस क्लाइंट के बारे में आपको रिसर्च करना बहुत जरूरी है कि ये किस कंपनी के लिए काम करता है, वो कंपनी क्या करती है, उस कंपनी की हिस्ट्री क्या है, उसके फ्यूचर प्लान्स क्या है, और उस कंपनी की अगर कोई वेबसाइट है तो उसको एक बार चेक कर लें, ताकि जब क्लाइंट आपसे बात करे ना प्रोजेक्ट के बारे में, तो जब आप उसको बताओगे ना हाँ यार ये सही कह रहा हो, ये मैंने आपकी वेबसाइट पर देखा था, हाँ ये मैंने आपके लेटेस्ट सोशल मीडिया पोस्ट में देखा था, तो क्लाइंट को लगेगा यार ये इंटरेस्ट ले रहा है मेरी बात में, इसको पता है मेरी हिस्ट्री, ये पूरी रिसर्च करके आया, तो इससे क्लाइंट आपका इंप्रेस हो जाएगा और वो आपको ही काम देगा, क्योंकि आपको उनकी कंपनी के बारे में इतना सब कुछ ऑलरेडी पता है, तो क्लाइंट इससे बहुत इंप्रेस होगा। जाहिर सी बात है अगर आपको उनके बारे में इतनी नॉलेज है, आप रिसर्च कर कर आए हो, तो उसको आपको ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करना पड़ेगा और उसका वक्त भी जाया नहीं होगा और वो सिर्फ आपको प्रोजेक्ट के बारे में बताएगा। तो अपनी रिसर्च करके जाना क्लाइंट के बारे में बहुत जरूरी है। ये गलती मैंने शुरू में बहुत की थी। मैं क्या करता था, जैसे मैंने किसी क्लाइंट को कोई प्रपोजल भेजा और मैं कुछ रिसर्च नहीं करता था, तो जब उसका फोन आता था तो मुझे याद भी नहीं रहता था, मुझे फोन करता था, हाँ आपने ये प्रपोजल भेजा था मुझे, तो हम प्रोजेक्ट के रिगार्डिंग डिस्कस कर लें। तो मैं कहता था कौन, मैंने कब भेजा था, तो वो मुझे बताता था कि आपने 3 तारीख को भेजा था और हमारी कंपनी है। तो यार मेरे हाथ से कुछ clients इसकी वजह से चले गए। तो फिर जब मैंने इसके बारे में पढ़ना शुरू किया, मैंने देखा मैं क्या कर सकता हूँ, तो यार मेरे ये समझ में आया कि क्लाइंट के ऊपर रिसर्च करना बहुत जरूरी है, ताकि उसको लगे यार कि ये हमारी केयर करता है और इसको पता है। तो यार बस हमारे ये यहाँ पर how to improve client communication वाला पार्ट खत्म हो गया। अब हम बढ़ते हैं अपनी टिप्स की तरफ। मैं आपको 5 Client Communication के टिप्स देने वाला हूँ, तो चलिए आपको वो बता देता हूँ। तो जो सबसे पहली टिप है वो है Recap. तो ये मैं हमेशा करता हूँ जब भी मैं अपनी किसी क्लाइंट कॉल पर होता हूँ या किसी क्लाइंट से मीटिंग कर रहा होता हूँ, तो जितनी भी बातें हमने डिस्कस की होती हैं थ्रू आउट द मीटिंग, वो मैं सारी बातें रिपीट करता हूँ एट द एंड के हाँ अच्छा आप ये प्रोजेक्ट कह रहे हो तो इसमें ये करना है, उसमें ये करना है, क्योंकि मैं साथ के साथ लिखता जाता हूँ सारी बातें और वो मैं सारी रिपीट कर देता हूँ at the end of the meeting. तो अगर in case at the end कोई कंफ्यूजन आती है तो वहां पर हम सेम पेज पर आ सकते हैं। तो अगर मैं सारी चीजें रिपीट कर रहा हूँ तो वो समझ जाता है कि हाँ यार आपने यहाँ पर ये चीज मिस कर दी, तो आप ये चीज और ऐड कर लो। तो Recap करना बहुत जरूरी है और ये आप हमेशा क्या करो at the end of your conversation with client. तो जो दूसरी टिप है वो है Attentiveness, कि लिसन केयरफुली। तो Attentiveness बहुत जरूरी है, आप बोलो कम सुनो ज्यादा। क्लाइंट की आप जितनी सुनोगे उतना आपको समझ में आएगा कि ये चाहता क्या है मुझसे, ये किस तरीके का काम करवाना चाह रहा है मुझसे। तो सुनना बहुत जरूरी है और ध्यान से सुनना बहुत जरूरी है। तो इसी से मिलती जुलती है हमारी अगली tip which is avoid interrupting. तो अगर आप अपने क्लाइंट से बात कर रहे हो और वो आपको कुछ समझा रहा है तो अवॉइड इंटरप्टिंग, बीच में मत बोलो, पहले पूरी बात उसकी सुन लो फिर बोलो। तो बीच में इंटरप्ट करना बिल्कुल अनप्रोफेशनल लगता है। तो पता है इससे क्या होता है, जब वो कुछ समझा रहा होता है आप बीच में कुछ बोल जाते हो तो वो भूल जाता है वो क्या बोल रहा था, और आपको भी पूरा समझ में नहीं आता ये बोल क्या रहा था, क्योंकि आप बोलने से पहले ये सोच रहे होते हो कि मैं बोलूं या ना बोलूं, बोल दूं, एकदम बोल देते हो तो आपको भी उसकी बात समझ में नहीं आती और वो बताते बताते भूल जाता है। क्योंकि ये नेचुरल ह्यूमन हैबिट है कि हम कुछ बोल रहे होते हैं और कोई हमें बीच में से टोक दे तो हम भूल जाते हैं कि हम क्या बोल रहे थे। तो अवॉइड इंटरप्टिंग। एंड जो हमारा अगला पॉइंट है वो है be honest if you don't know the answer. तो अगर क्लाइंट आपसे कुछ पूछ रहा है कि आपको ये पता है तो आप झूठ मत बोल देना कि हाँ मुझे पता है, क्योंकि अगर आप अब इस सवाल से बच गए तो कहीं आगे पकड़ लिए जाओगे। Be honest, ऑनेस्ट रहना, उसको बता देना साफ साफ कि हाँ ये है ये। तो be honest with your clients, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टिप है। तो मतलब यहाँ पर ये मत करना कि अगर आपको अच्छी इंग्लिश आती है और क्लाइंट भी आपसे इंग्लिश में बात कर रहा है तो आप इंग्लिश में बात कर सकते हो। ये मत करना कि अगर आपको उतनी अच्छी इंग्लिश नहीं आती है उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, क्लाइंट आपसे इंग्लिश में बात कर रहा है लेकिन आपको उतनी अच्छी इंग्लिश नहीं आती है तो आप अपनी हिंदी में बात कर लो अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। अनलेस एंड अनटिल वो इंडियन क्लाइंट हो। अगर अंग्रेज क्लाइंट है और वो इंग्लिश तो, तो वो इंग्लिश में ही बात करेगा, उसको हिंदी थोड़ी समझ में आएगी, तो आपको इंग्लिश में ही कोशिश करनी होगी। अगर आप किसी फॉरेन क्लाइंट से टूटी फूटी इंग्लिश में भी बात करते हो तो वो समझ जाता है, क्योंकि वहाँ ग्रामर वगैरह का इतना खेल नहीं होता है, वो लोग सेंस समझ जाते हैं, तो वो आपका वहाँ काम हो जाएगा। लेकिन ये मत करना किसी इंडियन क्लाइंट के साथ कि अगर आपको इंग्लिश नहीं आती फिर भी आप बोले जा रहे हो, उससे लगेगा यार ये फेक है बंदा। तो आप अपनी देख लेना आप किस चीज़ में अच्छे हो, हिंदी में अच्छे हो तो हिंदी बोलना, इंग्लिश में अच्छे हो तो इंग्लिश बोलना, अगर दोनों ही लैंग्वेजेस में अच्छे हो तो देख लेना क्लाइंट किस लैंग्वेज में बात कर रहा है, फिर उसी लैंग्वेज में बात करना। तो Conclusion में मैं यही कहूँगा कि मैंने आपको ये भी बता दिया कि how to improve client communication, उसके मैंने आपको चार पॉइंट्स बता दिए और Client Communication की यहाँ पर पांच टिप्स भी दे दी। तो यार अब आपके ऊपर है आप इन बातों को किस तरीके से लेते हो और कितनी सीरियसली लेते हो, क्योंकि यहाँ पर जो बातें बताई गई हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये प्रैक्टिकल बातें हैं जो मैं खुद अप्लाई कर रहा हूँ अपने clients के साथ। तो मैं खुद एक फ्रीलांसर हूँ, तो मैं जिस तरीके से कम्युनिकेट करता हूँ मैंने वही बातें बता दी। तो अब अगर आगे आपको कोई और कंफ्यूजन आती तो मुझे आप सिनेरियो नीचे कॉमेंट्स में लिख सकते हो कि हमें ये ये सिनेरियो में ये ये दिक्कत आ रही थी, क्योंकि ninety eight percent of the comments को मैं रिप्लाई करता हूँ। इंस्टा डीएम इतना चेक नहीं करता हूँ, लेकिन अगर आप यूट्यूब पे कमेंट कर रहे हो और कोई सीरियस आपका इशू है तो मैं उसको रिप्लाई जरूर करता हूँ। और यार बस इस वीडियो में इतना ही। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, क्योंकि जब आप कमेंट करते हैं तो हमारी इस वीडियो का एंगेजमेंट बढ़ता है और एज अ कंटेंट क्रिएटर मुझे काफी खुशी होगी। तो यार बस इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए stay healthy, stay safe and Aman out.